प्रधान मंत्री जी का जो मिशन है कि सन्मान के साथ एक किशान बोले कि हाँ मैं किसान हूँ और मैं खेती करता हूँ और इसके लिए 2014 से मिशन सुरू हो गया है और उसका जिम्मेदरी आप है और कितने दूर तक आप आए हैं अभी तक और आगे कितना जाना है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी नजब से देश का कारिभार समाला है तब से लगातार देश को आगे बढ़ाने का प्रयाद्र वो पूरी सिद्दत के साथ कर रहे हैं समग्र विकास, संतुलित विकास, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास इस मंत्र के आधार पर मोदी जी ने काम किया है कोबिट का कालखंड था कोबिट के कालखंड में बहुत सारे देश हमसे टेक्नलोजी वाई साउंड से उनकी सेल्थ, हेल्थ, सर्विसेज भी हमसे अच्छी थी आबादी हमसे कम थी लेकि इसके बावजूद भी वो हिल गए हमारा देश बड़ी आबादी वाला देश है हमारी हेल्थ, सर्विसेज उस समय उतनी उप्यूक्त नहीं थी जो उस महामारी को जहल सकें लेकिन परधान मंतरी जिने जहां एक और विवस्थित और अनुसासित देश के रूप में सब नागरिक सहकार करें इसके लिए अपील की, लोगों को जोड़ा, लॉग डाउन किया गरीब लोगों तक खाद्यान पहुँचे इस बात की विवस्था की गरीब महिलाएं जो लगबग 20 करोड 65 लाक जन्दन खाते वाली हैं, उनको लिक्विड बनी के रूप में 30,200 करोड रुपिया डीवीटी के माद्यम से पहुचाया, वैक्सीन का इंतिजार किया जा सकता था, कि जैसे पहले होता रहा है कि दुनिया बनाईगी तब हम लगाएंगे, लेकिन ठीक 90 दिन के भीतर प्रदान मंद्रीजी ने वैक्सीन बनाकर और अपने पैरा मेडिकल स्टाप को लगाना प्रारम कर दिया, आज 200 करोड से अधिक वैक्सीन के डोज भारत में लग चुके हैं, जहां तक क्रसी के छेतर का सवाल है, यह बहुत ब्यापक छेतर है, और इस छेतर में हमारी प्रदानता भी है, देश की अधिकान आबादी आजीविका के लिए खेती पर निर्वर करती है, लगबक 14 करोड किसान परिवार हैं, इस छेतर में प्राथमिक्ता के साथ जितना काम होना चाहिए था, सुरुआत के वर्सों में नहीं हो पाया, लेकिन प्रदान मंद्री जी ने जब से काम थमाला, तब से गाउं, गरीब, किसान, नौजवान, महिला, दलित, सब की चिंदा की, और इस दरश्टी से अगर आप देखेंगे, तो 14 पंद्रा में क्रसी मंद्राले का बजट 21,000 करोड रुपया होता था, आज मोदी जी के कारिकाल में बढ़कर यह 1,24,000 करोड रुपया हुआ है, प्रुपया हुआ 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 है,